नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है लर्न विद KK के एक और अच्छे वीडियो में, जिसमें आज हम बात करेंगे एक बहुत ही अच्छी ट्रेडिंग सेटअप की, जिसको आप one minute time frame, three minute time frame, five minute, five minute time frame किसी भी यूज कर सकते हैं और इसके थ्रू आप प्रॉफिट बना सकते हैं। बहुत ही अच्छा सेटअप है, बहुत ही प्यारा सेटअप है। अगर आप इस सेटअप को यूज करेंगे तो डेफिनेटली आपको यहाँ पे प्रॉफिट ही होने वाला है, बशर्ते आपने अगर नियमों को सही से पालन किया और सही से डिसिप्लिन के साथ में अगर ट्रेड किया तो डेफिनेटली यहाँ पे आपको प्रॉफिट होने वाला है। कल मैंने जो वीडियो डाला यूएसडी आईएनआर का, उसका बहुत अच्छा रिजल्ट आता, आज आता हुआ मिला हमें और लोगों को बहुत पसंद आया और बहुत से मेरे पास मेल्स आए, कमेंट्स आए आपके कि सर वेरी थैंकफुल। और मैं सर क्या बताऊं, आप सबका मैं थैंकफुल करना चाहता हूं क्योंकि हमारी जो कम्युनिटी है प्रॉफिटेबल ट्रेडर्स की बहुत ही तेज़ी के साथ बढ़ती जा रही है और आपका बहुत सा सपोर्ट हमें मिलता जा रहा है। टेलीग्राम पे भी हमारे लगातार मेंबर्स बढ़ते जा रहे हैं और यूट्यूब पे तो हम 6000 से ऊपर हो चुके हैं और जल्द ही हम यहाँ पे 10000 के मार्क को छू लेंगे, ऐसा मुझे पूरा विश्वास है अगर इसी तरह से आपका प्यार हमारे साथ बना रहा। दोस्तों आपका समय ज़्यादा न लेते हुए बस एक ही रिक्वेस्ट करूंगा, जो लोग इस चैनल पर पहली बार आए हैं, इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, प्लीज़ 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 चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल बटन जरूर प्रेस कर दीजिए, आगे आने वाले हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे और कोई वीडियो आपको मिस ना हो। सीधे बढ़ते हैं वीडियो की तरफ, ज़्यादा टाइम नहीं लूंगा आपका और जल्दी से हम बढ़ेंगे स्ट्रेटजी की तरफ। लेकिन मेरा आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिए, जिससे कि आपको हर एक चीज़ समझ में आ सके और कोई वीडियो का कोई भी इंपॉर्टेंट पॉइंट आपसे मिस ना हो। तो दोस्तों यहाँ पे मान लीजिए आपको कोई भी आप जो, अ, इंस्ट्रूमेंट ट्रेड करना चाहते हैं उसका पाँच मिनट का चार्ट, तीन मिनट का चार्ट, एक मिनट का चार्ट, कोई भी आप लगा लीजिए। मैं बहुत से एग्जांपल्स आपको यहाँ पे दिखाने वाला हूँ और उसके थ्रू आप यहाँ पे ट्रेड कर सकते हैं। तो दोस्तों इसमें आपको जैसे मैंने नेचुरल गैस का पाँच मिनट का चार्ट लगा लिया है और उसके बाद मैं जाऊँगा यहाँ इंडिकेटर्स के अंदर और इंडिकेटर्स में जाने के बाद मेरे को यहाँ पे मूविंग एवरेज एक्सपोनेंशियल के अंदर जाना है, यानी कि मेरे को यहाँ पे मूविंग एवरेज प्लॉट करने हैं सिक्स मूविंग एवरेज, यानी one two three four five six moving average मैंने क्लिक कर दिए। पहले मूविंग एवरेज में जाऊंगा और यहाँ पे मैं लिख दूंगा टेन और टेन को कर दूंगा मैं हाई पे और कर दूंगा ओके। उसके बाद मैं दूसरे पे जाऊंगा और इसको भी कर दूंगा टेन और इसको मैं कर दूंगा लो पे। तीसरे पे जाऊंगा और इसको मैं कर दूंगा टेन वंस अगेन, बट इस टाइम मैं यहाँ पे इसको रखूंगा high low close divide by three पे और कर दूंगा ओके। इसके बाद मैं जाऊंगा अपने चौथे मूविंग एवरेज पे, इसे कर दूंगा मैं टू हंड्रेड और इसे कर दूंगा हाई और इसका मैं कलर मान लीजिए मैं कर देता हूँ रेड, थोड़ा सा बोल्ड और कर देता हूँ ओके। उसके बाद मैं जाता हूँ अपने पांचवें पे, उसको कर देता हूँ फिर से मैं रेड कर देता हूँ बोल्ड और यहाँ पे टू हंड्रेड के अंदर जाता हूँ और इसे इस बार मैं कर देता हूँ लो पे, ठीक है। यानी हमारा 200 एक हो गया हमारा हाई, एक हो गया लो। तीसरा हमारा जो है उसमें अगेन मैं यहाँ पे जाऊंगा और इसको कर दूंगा 200 पे, और इसको इस बार मैं कर दूंगा high low close divide by 3 पे। स्टाइल के अंदर जाऊंगा और यहाँ इसे अगेन मैं कर दूंगा रेड पे और कर दूंगा थोड़ा सा बोल्ड। तो ये देखिए दोस्तों हमने क्या किया, हमने यहाँ पे दो मूविंग एवरेजेस के सेट बना दिए, एक 10 मूविंग एवरेज का और एक 20 डे मूविंग एवरेज का, और इसके थ्रू हम ट्रेड करने की कोशिश करेंगे। पर ट्रेड के लिए हम क्या करेंगे, हम एक और चीज़ का इस्तेमाल करेंगे जो कि हमारी ट्रेड कंफर्मेशन देगी। वो क्या चीज़ होगी वो मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पे आपको जाना है इसके अंदर और आपको लिखना है यहाँ पे ADX यानी एवरेज डायरेक्शनल इंडेक्स। ये हमारे इस काम आता है कि जब भी मार्केट ट्रेंडिंग होती है तो हमें बताता है कि ट्रेंडिंग मार्केट कब होगी, और ट्रेंडिंग मार्केट के अंदर हम जब एंट्री लेते हैं तो हमारा ज़्यादा चांसेस होता है प्रॉफिट करने का। अब इसमें आपको जाना है, इसमें मान लीजिए मैं क्लिक करता हूँ, एवरेज डायरेक्शनल इंडेक्स के अंदर जाइए और इसे आपको कर देना है 5, और यहाँ इसको भी कर देना है आपको 5, और इसको मैं कर देता हूँ, मान लीजिए कोई भी दो भी कलर आप चाहते हैं उससे कर सकते हैं, और इसको कर देता हूँ ओके। अब आपको एक चीज़ और करनी है, इसमें आपको हॉरिजॉन्टल लाइन यहाँ पे प्लॉट करनी है, क्योंकि ADX के अंदर हमें यहाँ पे लेवल्स प्लॉट करने का नहीं मिलता कोई चांस, तो आपको हॉरिजॉन्टल लाइन प्लॉट करनी है और इसे आपको कर देना है 40 पे और कर देना है ओके। और ओके करने के बाद आपको इस टेम्पलेट को कर देना है सेव। जिस भी नाम से आप इसको सेव करना चाहते हैं आप सेव कर सकते हैं। मान लीजिए इसको मैंने कर दिया 10 200 और ADX के नाम से सेव और कर दिया मैंने इसको सेव, ठीक है। अब मैं बात करता हूं कि आप इसमें बाय कैसे करेंगे। बाय के लिए ये 10 के जो हमारे मूविंग एवरेज के बैंड है ये 200 के मूविंग एवरेज के बैंड के ऊपर होना चाहिए, प्राइस इसको ब्रेकआउट देके निकलना चाहिए, और सेम टाइम पे आपको ADX को देखना है कि वो 40 के ऊपर होना चाहिए, यानी 40 के हॉरिजॉन्टल लाइन है अगर उसके ऊपर है तो आपको बाय करना है, और तब तक आपको रखना है जब तक या तो प्राइस आपका इसके नीचे ना आ जाए या ADX आपका अगेन 40 पे ना आ जाए, तब तक आप पोजीशन को होल्ड रख सकते हैं। और यहाँ पे देख सकते हैं 325 से आप देख सकते हैं यहाँ मूव आपने दिखा 345 तक आपका मूव बना और बाद में 335 करीब आपका यहाँ पे एक जो 10 पॉइंट इजिली आप यहाँ पे नेचुरल गैस के अंदर इस ट्रेड में आप बाय साइड के लिए कर सकते थे। सेम चीज़ आप सेल साइड के लिए भी करेंगे, बट सेल साइड के लिए भी आपको देखना है कि आपका जो ये 10 का मूविंग एवरेज है ये ट्वेंटी टू हंड्रेड के मूविंग एवरेज के बैंड के नीचे होना चाहिए, और ADX जब भी आपका 40 के ऊपर जाए तो आपको सेल करना है, और जैसे ही ADX 40 की तरफ वापस आए तो आपको यहाँ एग्जिट कर देना है। और अगर प्राइस इसके ऊपर है, मान लीजिए ये 200 है, प्राइस यहाँ है और बैंड यहाँ है, तो आपको यहाँ पे कोई ट्रेड नहीं करनी, यानी कि 200 डे के नीचे अगर 10 डे मूविंग एवरेज है तो आपको यहाँ पे सेल ही ढूंढना है, बाय आपको सर्च नहीं करना है दोस्तों, ठीक है।
देख लीजिए यहाँ पे, ये देखिए यहाँ पे सेल आया, ठीक है, यहाँ से देखिए 308 से, और ये देखिए सेल यहाँ तक बना रहा, यहाँ एडीएक्स जाके आपको सेल दे रहा है 295 के आसपास। कितना बड़ा मूव आप आसानी से यहाँ पे कैच कर सकते थे कल की डेट में। आज की बात करते हैं बारह जनवरी की। देखिए यहाँ पे ये बाय आया, देखिए एडीएक्स भी यहाँ बाय दे रहा है, यहाँ से बाय के अंदर बैठ गए, यहाँ आपने एग्जिट किया, फिर भी आपने देखिए 305 से लेके 3010 तक का अपने पाँच पॉइंट यहाँ पे आसानी के साथ कमाए। अभी देखिए, अभी यहाँ पे फिर से यहाँ पे बाय, अभी क्योंकि एडीएक्स ने बाय नहीं दिया, हम यहाँ पे बाय के लिए नहीं जा रहे हैं फिलहाल में, हम वेट करेंगे। इसी तरह से आप अलग अलग इंस्ट्रूमेंट्स में इसको लगा के चेक कर सकते हैं। मैं आपको एक ऑप्शन के चार्ट पे भी इसको जल्दी से लगा के दिखा देता हूँ। मान लीजिए मैं ऑप्शन के अंदर गया और मान लीजिए मैंने यहाँ पे लगाया 42,400 की पुट लगा दी मैंने, ठीक है, और 42,000 की पुट के अंदर मैं सेम कॉन्सेप्ट पे ट्रेड करने की कोशिश करूँगा और बताऊँगा आपको कि किस तरह से आप यहाँ ट्रेड कर सकते हैं। मान लीजिए इसमें मैं बिल्कुल छोटे टाइम फ्रेम एक मिनट पे चले जाता हूँ और मुझे स्कैल्पिंग ट्रेड करना है, ठीक है, क्योंकि मैं हूँ स्कैल्पर, मैं चाहता हूँ कि जल्दी से मैं अपने पॉइंट्स को अचीव करूँ और यहाँ से मैं एग्जिट कर दूँ। तो यहाँ मैंने फोर्टी पे अपना एक हॉरिजॉन्टल लाइन खींच दी, क्योंकि इस लाइन को मेरे को बार बार प्लॉट करना पड़ेगा और ये मेरे लिए थोड़ा सा एक परेशानी का सबब है, क्योंकि एडीएक्स में यहाँ पे आप लाइन को प्लॉट नहीं कर सकते। अब देखिए यहाँ पे इस ट्रेड को देखिए आप, जैसे ही प्राइस इसके ऊपर निकल रहा है और अगर आपका यहाँ पे प्राइस एडीएक्स भी फोर्टी के ऊपर है तो आप यहाँ बाय कर सकते हैं। बाय किए, हमने एक बार एग्जिट किया, यहाँ पे ऑलमोस्ट हम कॉस्ट पे एग्जिट कर गए और अगेन आप देखिए यहाँ पे हमको बाय मिल रहा है 501 के करीब और आप एग्जिट देखिए यहाँ पे जब आ रहा है तो आपको 618, 100 पॉइंट आपको आसानी से यहाँ स्कैल्प हो गया। इसके पीछे भी आप देख सकते हैं सुबह यहाँ पे देखिए जब बाय बना, एडीएक्स भी नीचे आपका 40 के ऊपर सस्टेन कर रहा है और 315 का प्राइस आप देख सकते हैं 527 तक आपको खींच के ले गया और एडीएक्स के हिसाब से इन एग्जिट कर रहे हैं तो 488 के आसपास, तब भी बहुत अच्छा प्रॉफिट आप कह सकते हैं कि यहाँ पे आपको मिलता हुआ नजर आया। और ऐसा नहीं कि आप केवल पुट साइड में ट्रेड कर सकते हैं, आप इसके अंदर कॉल साइड के अंदर भी अगर जाते हैं, मान लीजिए अगर एक मिनट के टाइम फ्रेम के अंदर मैं जाता हूँ, यहाँ पे बाय साइड की ट्रेड तब बनेगी जब हम यहाँ पे 20 और 200 दोनों को यहाँ पे ऊपर देखेंगे। इसके जैसे ये देखिए ये ब्रेकआउट कल आया था, यहाँ पे इसके ऊपर प्राइस गया, सेम उसको एडीएक्स हमको चेक करना है कि 40 के ऊपर होना चाहिए। फिर से हमने यहाँ पे एक लाइन को जल्दी से प्लॉट कर दिया और यहाँ पे मैंने इसको कर दिया 40 पे, कर दिया ओके। और देखिए यहाँ पे ये 40 पे एडीएक्स आ गया, यहाँ प्राइस में ब्रेकआउट दिया, 203 का प्राइस देखिए कहाँ चला गया दोस्तों, 284। एग्जिट या तो इसके हिसाब से कीजिए या एडीएक्स के हिसाब से भी अगर आप कर रहे हैं तो वो भी आप यहाँ पे दो सौ सत्तावन पे निकल रहे हैं। तो 200 का प्राइस दो सौ सत्तावन पे 50 पॉइंट आपको मिल रहा है दोस्तों। और क्या चाहिए आपको इससे ज़्यादा, और इतनी ईजिली ना आपको कोई डाइवर्जेंस ढूंढना है, ना कोई ब्रेकआउट ढूंढना है, ना कुछ करना है, बस आपको 10 डे मूविंग एवरेज और यहाँ पे एडीएक्स के साथ में आपको अपने सेटअप को फॉलो करना है और उसके थ्रू आपको प्रॉफिट बनाना है। यहाँ पे भी देख सकते हैं एक बड़ा मूव आया, इसको भी आप कैच कर सकते हैं। तो उसके बाद अगेन प्राइस यहाँ ब्रेकआउट हुआ, लेकिन एडीएक्स हमारा ऊपर नहीं था तो ये हम ट्रेड नहीं करेंगे।
तो आपको हमेशा फिल्टर आउट करना है एडीएक्स के थ्रू 10 और 20 के जो आपके ट्रेड्स आते हैं उनको। प्राइस अगर इसके ऊपर है और अगर एडीएक्स भी 40 के ऊपर है देन ओनली आपको यहाँ पे बाय के लिए जाना है। और मान लीजिए इसके नीचे है, अगर ऑप्शन सेलिंग के तौर पे आप काम करना चाहते हैं तो आप यहाँ 513 से भी देख सकते हैं सेल करेंगे। या एडीएक्स भी ऊपर आ रहा है तो 513 से आप देख सकते हैं कि एग्जिट आपको जाके आ रहा तीन सौ सैंतीस, इवन लो भी आपका 389 बनाया। तो इतना बड़ा मूव आप इन द मनी की कॉल को भी सेल करके यहाँ पे पैसा बना सकते हैं। यानी कि ये ऑप्शन बायर ऑप्शन सेलर सबके लिए बहुत ही बेहतरीन सिस्टम है। यहाँ देखिए जब ब्रेकआउट आ रहा है, एडीएक्स इसके ऊपर है, आप देख सकते हैं कितना बड़ा मूव आप यहाँ आसानी से कैच कर सकते हैं। तो दोस्तों इस सिस्टम को आप हर एक चीज़ के ऊपर लगा के देखिए, हर एक इंस्ट्रूमेंट पे ट्रैक कीजिए, ट्रेड कीजिए और डेफिनेटली यहाँ पे आपको प्रॉफिट होने वाला है। बशर्ते आपने मैंने जो आपको नियम बताए हैं उनको अगर आप फॉलो करेंगे तो यहाँ पे आपको ज़रूर प्रॉफिट होगा। तो चलिए आशा करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगेगा। अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। फिर मिलेंगे इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। तब तक के लिए bye bye, take care and thanks for watching.